द power of positive thinking, राष्ट्रसंत श्री चंद्रप्रभ जी का मार्गदर्शन।
आज हम जीवन की एक ऐसी बेहतरीन शक्ति से रूबरू होंगे जिस पर जीवन और जगत की सारी बुनियादें टिकी हुई हैं। वो महान शक्ति है सकारात्मक सोच की चमत्कारी शक्ति, द power of positive thinking. यह एक ऐसी महान शक्ति है जिस शक्ति के बलबूते हमारे व्यक्तित्व का निर्माण होता है। जीवन में सफलताओं को प्राप्त करने के लिए यह सीढ़ी का काम करती है। टूटे हुए घर, परिवार और समाज को जोड़ने के लिए यह महान शक्ति सुपरसोनिक जेट और सुपर पावर का काम करती है। हकीकत तो यह है कि सकारात्मक सोच, पॉजिटिव थिंकिंग एक ऐसा पावर है जो पावर सारे देशों के बीच में एक प्रेम का रिश्ता, समाजों के बीच में एक मिठास का रिश्ता, परिवारों के बीच में एक दूसरे को गले लगाने का रिश्ता कायम करने में समर्थ है। यदि धरती पर आज आतंकवाद फैला हुआ है, उग्रवाद की आग जल रही है, जातिवाद का जहर घुला हुआ है, धर्म और मजहब के नाम पर हम सब लोग आपस में टूटे हुए हैं, तो इसकी एक इकलौती वजह है और वो वजह है हमारे पास बाकी सब तो पावर थे पर एक पावर नहीं था जिसका नाम है पॉजिटिव थिंकिंग का पावर।
आज भी सारे संसार की समस्याओं का समाधान इस एक अकलौती शक्ति से निकाला जा सकता है। जैसे सारी दुनिया को रोशन करने के लिए बिजली और बिजली के बल्ब अपने आप में एक सूरज का काम करते हैं, वैसे ही द पावर of पॉजिटिव थिंकिंग, सकारात्मक सोच की चमत्कारी शक्ति हम सब लोगों के लिए, सारी धरती, सारी पृथ्वी ग्रह के लिए सूरज की रोशनी का काम कर सकती है। सकारात्मक सोच विपरीत वातावरण बन जाने के बावजूद हमारे द्वारा सम्मान देने के लिए वापस तैयार हो जाना, अपमान मिलने के बावजूद हमारी तरफ से सम्मान देने के लिए अपने आप को प्रस्तुत कर देना, किसी के द्वारा दो कड़वे शब्द दिए जाने के बावजूद हमारे द्वारा फिर से उसे फूलों का गुलदस्ता भेंट दे देना और पड़ोसी के द्वारा हमारे घर पर कचरा डाले जाने के बावजूद हमारे द्वारा उसे फल लौटा देना, पिता माता के द्वारा डांट दिए जाने के बावजूद बच्चों के द्वारा पुनः उनकी सेवा के लिए तैयार हो जाना, दुनिया में इस शक्ति का नाम है सकारात्मक सोच की शक्ति। आज एक बच्चे का हैप्पी बर्थडे है और बच्चा अपने जन्मदिन की खुशियों को लिए हुए अपने घर से स्कूल जाने के लिए निकला है। आज वो बड़ा खुश है क्योंकि आज उसका हैप्पी बर्थडे है। बर्थडे होने के कारण आज वो इतना ज्यादा खुश है कि घर से निकला है स्कूल जाने के लिए। लगभग एक किलोमीटर दूर उसकी स्कूल है। जैसे वो घर से बाहर निकला कि तभी उसने देखा एक बीएमडब्ल्यू मर्सिडीज कार आकर के उसके पास रुकी। कार का मालिक कार में से निकला, मॉल में गया, बच्चा वहीं रुक गया। आज उसका बर्थडे है, आज वो बहुत खुश है। उसके सामने बीएमडब्ल्यू शानदार सुंदर ब्राउन कलर की इतनी शानदार कार खड़ी है। बच्चा वहीं रुक गया, बच्चा वहीं रुक गया। कार को प्यार से हाथ से सहलाया, शानदार।
तभी कार का मालिक वापस लौटकर आया। उसने बच्चे के कंधे पर हाथ रखकर कहा, क्या बात है, कार पसंद आई क्या? बोले, सर मस्त मस्त। बोले, कार पसंद आई? बोले, सर मस्त मस्त। टनाटन, घूमने की इच्छा है क्या? अरे सर, अगर बीएमडब्ल्यू मर्सिडीज कार में घूमने को मिल जाए तो मजा आ जाए। आदमी ने सोचा, विद्यार्थी है, चलो आज इसे कार में घुमा देता हूं। कार के अंदर बिठा दिया और उसने बच्चे से पूछा, कार पसंद आई? बोले, सर मैंने कहा ना मस्त मस्त। अच्छा, पसंद आई तुझे इतनी? बोले, सब मस्त मस्त है, और सबसे बड़ी बात यह है सर कि आज मेरा बर्थडे है, आज मेरा बर्थडे है और आपने मुझे कार में बैठाकर आज मुझे अपने हैप्पी बर्थडे का गिफ्ट दे दिया। कार के मालिक ने कहा, हम्म, तुझे कार इतनी पसंद आई तो क्या तू, तू भी क्या ऐसी ही कार लेना पसंद करेगा? सब तकदीर वालों को मिलती है इतनी अच्छी कार। पर सर आपने ये कार कब खरीदी? अरे भाई मैंने कहां खरीदी, जैसे तेरा आज हैप्पी बर्थडे है, कल मेरा हैप्पी बर्थडे था और मेरे बर्थडे पर मेरे बड़े भाई ने मुझे ये कार गिफ्ट दी। क्या बात करते हैं सर, आपके बड़े भाई ने आपको ये कार गिफ्ट दी है और वो भी आपके बर्थडे पर? बोले हाँ, मेरा बड़ा भाई बड़े दिल का आदमी है, उसने कल ही मुझे ये बिल्कुल न्यू ब्रांड कार बीएमडब्ल्यू मुझे मेरे बर्थडे पर गिफ्ट दी। बोले अच्छा। कार के मालिक ने पूछा, तेरी क्या इच्छा है, क्या तू भी ऐसी कार लेना चाहेगा? बच्चे ने कहा, सर जब मैंने कार देखी तब तो यही तमन्ना थी कि मैं भी बड़ा होकर ऐसी कार खरीदूंगा, पर सर जब आपने कहा कि आपको ये कार आपके बड़े भाई ने गिफ्ट दी है तो आपकी बात को सुनकर मुझे मोटिवेशनल प्रेरणा मिल गई, आपकी बात को सुनकर मुझे अंतर प्रेरणा जग गई और अब मेरा मन कहता है कि मैं बड़ा होकर के ये बीएमडब्ल्यू मर्सिडीज कार नहीं खरीदूंगा, बल्कि आपके बड़े भाई जैसा बनूंगा, ताकि मैं भी अपने छोटे भाई को।
जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो मैं भी अपने छोटे भाई को ऐसी ही बीएमडब्ल्यू मर्सिडीज कार उसके हैप्पी बर्थडे पर गिफ्ट दूंगा, गिफ्ट दूंगा, गिफ्ट दूंगा। कोई व्यक्ति कल्पना भी ना कर पाए कि तुम अपनी सोच को कहां तक ले जा सकते हो। हर आदमी यही सोचेगा कि बीएमडब्ल्यू कार को देखकर आपके दिल में भी बीएमडब्ल्यू कार खरीदने की तमन्ना जगेगी। पर हम आपसे यह मोटिवेशनल प्रेरणा देते हुए कहेंगे कि भाई, आप अपनी सोच को इतना ऊंचा उठाओ, आप अपनी थिंकिंग को इतना ऊंचा उठाओ कि दुनिया कभी कल्पना भी ना कर पाए कि तुमने अपनी सोच को कितना ऊंचा उठा दिया है। दुनिया में लोग समझते हैं कि सबसे बड़ी ताकत आदमी के फौलादी हाथों की होगी। लोग समझते हैं कि आदमी की ताकत उसके मजबूत जंघाओं की होगी, पर मैं आपसे कह दूं, आदमी की असली ताकत ना फौलादी हाथों की है, ना आदमी के मजबूत जांघों की है। आदमी की अगर कोई असली ताकत है तो इंसान की ऊंची और बड़ी सोच की है। अगर हमारे जीवन में से, अगर हमारे जीवन में से केवल एक चीज को माइनस कर दिया जाए और वो है सोचने और समझने की ताकत, तो क्या आप बता सकते हैं फिर चौपाई में और दोपाई में क्या फर्क रह जाएगा? एक जानवर चल सकता है, एक जानवर खा सकता है, एक जानवर पति पत्नी के रूप में प्यार कर सकता है, एक जानवर सो सकता है, लेकिन जानवर सोच नहीं सकता, समझ नहीं सकता। वो सोच और समझ नहीं सकता, इसीलिए उसकी जिंदगी अंधेरे में गुजरती है और हमारी जिंदगी उजाले में गुजरती है, क्योंकि हम लोग सोचने और समझने की ताकत अपने भीतर रखते हैं।